रविवार को Madhya Pradesh में सत्ताधारी बीजेपी के खिलाफ आरोप पत्र जारी करने के बाद सोमवार को Congress ने विधानसभा चुनाव के लिए अपना घोषणा पत्र जारी किया है। घोषणा पत्र में साफ तौर पर पारदर्शी प्रशासन देने और राज्य में भ्रष्टाचार मुक्त सरकार देने का संकल्प दोहराया गया है।
Madhya Pradesh की तरक्की और जनता के लिए एक समर्पित भाव से, सेवा भाव से काम करेगी। ये घोषणा पत्र हमारी इच्छा शक्ति और भावनाओं की अभिव्यक्ति है।
पार्टी ने अपने घोषणा पत्र में भूमि विकास बैंकों और सहकारी बैंकों से लिए गए किसानों के इक्यावन हजार रुपए तक के कर्ज को माफ करने, पांच हॉर्स पावर तक के मोटर पंपों पर किसानों को मुफ्त बिजली देने, किसानों के विवादित बिजली बिलों को माफ करने और इससे जुड़े मुकदमों को खत्म करने जैसे वायदे किए हैं। घोषणा पत्र में प्रत्येक गरीब परिवार को पैंतीस किलोग्राम राशन प्रति माह मुफ्त देने का वायदा किया गया है। इसके अलावा अनुदानित गैस सिलेंडरों की संख्या छह से बढ़ाकर बारह करने की बात कही गई है। गरीब परिवारों को मुफ्त चिकित्सा जांच और मुफ्त दवा, एक बत्ती की बिजली का मुफ्त कनेक्शन दिए जाने का वायदा किया है। बारहवीं परीक्षा में पचहत्तर फीसदी से अधिक अंक लाने वाले छात्रों को मुफ्त लैपटॉप और बेरोजगार युवकों को बेरोजगारी भत्ता देने का वायदा Congress पार्टी ने किया है। इसके साथ ही पार्टी ने राज्य के विधान परिषद के गठन की बात भी कही है। Congress ने राज्य में दो लाख सरकारी पदों को भरने और इनमें से एक लाख पदों पर महिलाओं की नियुक्ति की बात कही है। इस मौके पर कमलनाथ और दिग्विजय सिंह जैसे Congress के तमाम बड़े नेता मौजूद थे।